आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बनर्जी। पहले मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज आयुष्मान भारत योजना के लाभार्थियों से बातचीत करेंगे। झाबुआ उपचुनाव के लिए आज होगी नामांकन पत्रों की जांच। राज्यपाल लालजी टंडन ने विश्वविद्यालयों को समय पर परीक्षा परिणाम जारी करने के निर्देश दिए और प्रदेश में बारिश का तेरह वर्ष पुराना रिकॉर्ड टूटा, अब तक सामान्य से तैंतालीस प्रतिशत अधिक वर्षा। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज नई दिल्ली में आरोग्य मंथन के समापन कार्यक्रम की अध्यक्षता करेंगे। राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण ने दो दिनों का ये कार्यक्रम आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना का एक साल पूरा होने के उपलक्ष्य में आयोजित किया है। इस अवसर पर वे एक स्मृति डाक टिकट के विमोचन के साथ साथ आयुष्मान भारत और Ayushman Bharat startup grand challenge नाम के नए मोबाइल ऐप का शुभारंभ भी करेंगे। श्री मोदी आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के चुनिंदा लाभार्थियों से भी बातचीत करेंगे। हमारे संवाददाता ने बताया है कि आरोग्य मंथन का उद्देश्य प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना से जुड़े सभी महत्वपूर्ण पक्षों को साझा मंच प्रदान करना है, ताकि वे इस योजना को लागू करने में आने वाली चुनौतियों पर बातचीत कर सकें। योजना के कार्यान्वयन में सुधार लाना भी इसका एक महत्वपूर्ण उद्देश्य है। झाबुआ उपचुनाव के लिए आज नामांकन पत्रों की जांच की जाएगी। तीन अक्टूबर तक नाम वापस लिए जा सकते हैं। कल यहां अंतिम दिन कांग्रेस प्रत्याशी कांतिलाल भूरिया और भाजपा उम्मीदवार भानु भूरिया सहित कई उम्मीदवारों ने अपने नामांकन दाखिल किए। कांग्रेस प्रत्याशी के नामांकन के दौरान मुख्यमंत्री कमलनाथ सहित आधा दर्जन मंत्री मौजूद रहे। इससे पहले श्री भूरिया और श्री नाथ ने जनसभा को भी संबोधित किया। वहीं भाजपा उम्मीदवार भानु भूरिया के नामांकन से पहले आयोजित जनसभा में प्रदेश भाजपा अध्यक्ष राकेश सिंह, नेता प्रतिपक्ष गोपाल भार्गव, पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, पूर्व मंत्री नरोत्तम मिश्रा सहित कई वरिष्ठ नेता शामिल हुए। इस सीट पर मुख्य मुकाबला भाजपा और कांग्रेस के बीच ही है। नामांकन दाखिल करने के साथ ही चुनाव प्रचार भी अब तेज हो जाएगा। भाजपा ने उपचुनाव के लिए अपने 40 स्टार प्रचारकों के नामों की सूची जारी की है। इस सूची में भाजपा के राष्ट्रीय कार्यकारी अध्यक्ष जेपी नड्डा, केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर और थावरचंद गहलोत के नाम शामिल हैं। वहीं कांग्रेस ने भी कल अपने 40 स्टार प्रचारकों की सूची जारी की। इनमें पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्ष सोनिया गांधी, पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी, पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह के साथ ही मुख्यमंत्री कमलनाथ, राज्यसभा सांसद दिग्विजय सिंह और पूर्व केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया का नाम है। नेता प्रतिपक्ष गोपाल भार्गव के खिलाफ आचार संहिता के उल्लंघन का मामला दर्ज किया गया है।
मध्य क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी द्वारा सभी बिजली उपभोक्ताओं को अब ईमेल और व्हाट्सएप के माध्यम से भी बिजली बिल भेजे जाएँगे। इसके लिए विभाग ने तकनीक विकसित की है जो कंपनी के portal portal dot M P C Z W in पर उपलब्ध है। ये सुविधा कंपनी द्वारा विकसित उपाय मोबाइल ऐप पर भी उपलब्ध है। उपभोक्ता इस सुविधा के लिए पोर्टल पर अपना पंजीयन करा सकते हैं। आज अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस है। बुजुर्गों के प्रति होने वाले दुर्व्यवहार और अन्याय को रोकने के लिए वर्ष 1990 में इस दिन को मनाने का निर्णय लिया गया था। एक अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यानवे को पहली बार अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस मनाया गया था। प्रदेश में भी आज सभी जिलों में बुजुर्गों के सम्मान और जागरूकता कार्यक्रम आयोजित किए गए हैं। इस अवसर पर शासन द्वारा एक अनूठी पहल शुरू की जा रही है, जिसके तहत बुजुर्गों को अतिरिक्त छूट के साथ सामान खरीदने की सुविधा दी जाएगी। पेश है एक रिपोर्ट।
मध्य प्रदेश में आज से सात अक्टूबर तक राज्य के सभी जिलों में प्रशासन व्यापारियों से एक सहमति पत्र ले रहा है, जिसमें वे यह आश्वासन देंगे कि किसी भी प्रकार के सामान की खरीद पर आम लोगों की तुलना में वे वरिष्ठ नागरिकों को अतिरिक्त छूट प्रदान करेंगे। इन व्यापारियों की सूची राज्य आनंद संस्थान की वेबसाइट पर भी प्रदर्शित की जाएगी। आध्यात्म विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव मनोज श्रीवास्तव ने बताया कि बुजुर्गों के प्रति सम्मान प्रकट करने के लिए विभाग द्वारा राजधानी भोपाल सहित कई शहरों में अनेक कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं। संजीव शर्मा, आकाशवाणी समाचार, भोपाल।
छिंदवाड़ा, खंडवा, शिवपुरी, नरसिंहपुर, धार, आगर मालवा सहित विभिन्न जिलों से अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस पर कार्यक्रमों के आयोजन के समाचार मिल रहे हैं।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR NEWS Bhopal page पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर या AIR न्यूज़ ऐप पर भी ये समाचार सुन सकते हैं।
समाचारों में एक बार फिर आपका स्वागत है। राज्यपाल लालजी टंडन ने कल राजभवन में विश्वविद्यालयों की सत्तानवेवीं राज्य स्तरीय समन्वय समिति की बैठक ली। इस दौरान उन्होंने कहा कि प्रदेश में उच्च शिक्षा के क्षेत्र में नई व्यवस्था का प्रारंभ हो रहा है। इसमें जिम्मेदारियों का सफलतापूर्वक पालन करने वाले पुरस्कृत होंगे और जिम्मेदारियों की उपेक्षा करने वाले दंड के भागी होंगे। श्री टंडन ने कहा कि लोकतांत्रिक व्यवस्था में राज्यपाल से लेकर द्वारपाल तक सभी पदों की जिम्मेदारी निर्धारित है। उन्होंने बताया कि राज्य के उच्च शिक्षा संस्थानों में इंटीग्रेटेड मैनेजमेंट सिस्टम लागू किया जा रहा है। शीघ्र ही सभी विश्वविद्यालय और महाविद्यालय डिजिटल हो जाएँगे। बैठक में उन्होंने शिक्षा संस्थानों से कहा कि वे नैक ग्रेडिंग प्राप्त करें। साथ ही उन्होंने समय पर परीक्षा परिणाम जारी करने पर भी जोर दिया।
संस्कृति विभाग द्वारा गांधी जयंती पर कल से छह अक्टूबर तक पांच दिवसीय गांधी पर्व मनाया जाएगा। इस दौरान भोपाल के भारत भवन में विभिन्न कार्यक्रम होंगे। पहले दिन फिर गांधी नाम से कला प्रदर्शनी, खादी कला प्रदर्शनी आयोजित की जाएगी। इसके अलावा मध्यप्रदेश में महात्मा और मोहन से महात्मा नाम से भी एक प्रदर्शनी लगाई जाएगी। इसी दिन मुख्यमंत्री कमलनाथ जनसंपर्क विभाग के प्रकाशन मध्यप्रदेश में गांधी सहित अन्य प्रकाशनों का विमोचन भी करेंगे। एकल उपयोग प्लास्टिक से मुक्ति और लोगों को जागरूक करने के लिए भोपाल के युवाओं ने अनूठी पहल की है। इसके तहत राजधानी में प्लास्टिक दान केंद्र शुरू किए जा रहे हैं। यहां लोग अपनी बेकार प्लास्टिक सामग्री को दान कर सकते हैं। पर्यावरण कार्यकर्ता जिशान खान ने आकाशवाणी से बातचीत में बताया कि महात्मा गांधी की जयंती पर कल प्लास्टिक दान केंद्र का उद्घाटन किया जाएगा। इस कार्यक्रम में स्कूल शिक्षा मंत्री डॉक्टर प्रभुराम चौधरी और भोपाल महापौर आलोक शर्मा शामिल होंगे। उन्होंने बताया कि दान केंद्र पर प्राप्त प्लास्टिक को रिसाइकल किया जाएगा। इससे होने वाली आय से गरीबों के भोजन की व्यवस्था की जाएगी। अब बात मौसम की। प्रदेश में आमतौर पर मानसून सितंबर महीने के आखिरी में समाप्त माना जाता है। बावजूद इसके अभी राज्य के कई जिलों में बारिश का दौर जारी है, जो कि वातावरण में उपस्थित नमी, कम दबाव का क्षेत्र बनने और स्थानीय बादलों की वजह से होती है। राजधानी भोपाल में कल भी झमाझम बारिश हुई। मौसम विभाग से मिली जानकारी के अनुसार इस साल प्रदेश में औसत वर्षा का नया रिकॉर्ड बना है। यहां सामान्य से तैंतालीस प्रतिशत अधिक औसत बारिश हुई है, जबकि तेरह साल पहले 2006 में सामान्य से इकतालीस प्रतिशत ज्यादा औसत वर्षा दर्ज की गई थी। वहीं राजधानी भोपाल में अब तक एक हजार सात सौ छप्पन दशमलव पांच मिलीमीटर बारिश के साथ नया ऑल टाइम रिकॉर्ड बना है। मौसम विभाग के मुताबिक 1980 से उपलब्ध आंकड़ों के अनुसार 40 साल में यह सीजन की सबसे अधिक बारिश है। भारत और दक्षिण अफ्रीका की महिला टीमों के बीच ट्वेंटी ट्वेंटी क्रिकेट श्रृंखला का चौथा मैच आज सूरत में खेला जाएगा। मैच शाम सात बजे से शुरू होगा। भारत पांच मैचों की श्रृंखला में एक शून्य से आगे है। दूसरा और तीसरा ट्वेंटी ट्वेंटी मैच वर्षा के कारण नहीं खेला जा सका था। पांचवां और अंतिम मैच सूरत में ही शुक्रवार को होगा। अब कुछ समाचार संक्षेप में। रीवा रायसेन और धार में गांधी जयंती के अवसर पर कल फिट इंडिया प्लॉगिंग दौड़ का आयोजन किया जाएगा। इस दौरान विद्यार्थी, शिक्षक और अभिभावक दौड़ के साथ कचरा इकट्ठा करेंगे। विदिशा में सीईओ मयंक अग्रवाल ने फसलों के नुकसान के सर्वे का काम फिलहाल रोक दिया है। ये फैसला किसानों की उस शिकायत के बाद किया गया है, जिसमें उन्होंने गले में तख्ती लटकाकर फोटो खींचने का विरोध किया था। बैतूल में कल से भाजपा गांधी संकल्प यात्रा शुरू करेगी। जनजातीय विभाग द्वारा नरसिंहपुर जिले के डेढ़बारा गांव में छुआछूत निवारण सद्भावना शिविर का आयोजन किया जाएगा और आगरमालवा कलेक्टर ने सड़कों पर बैठे मवेशियों को गौशालाओं में भेजने के निर्देश दिए हैं। अंत में बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज आयुष्मान भारत योजना के लाभार्थियों से बातचीत करेंगे। झाबुआ उपचुनाव के लिए आज होगी नामांकन पत्रों की जांच। राज्यपाल लालजी टंडन ने विश्वविद्यालयों को समय पर परीक्षा परिणाम जारी करने के निर्देश दिए। और प्रदेश में बारिश का तेरह साल पुराना रिकॉर्ड टूटा, अब तक सामान्य से तैंतालीस प्रतिशत अधिक वर्षा। इस बुलेटिन में इतना ही। आकाशवाणी भोपाल से अगला प्रादेशिक समाचार बुलेटिन सुनिए दोपहर दो बजकर तीस मिनट पर। नमस्कार।